तो आज की इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं कि अगर आप एक नया पैन कार्ड अप्लाई करते हैं या फिर अगर आप अपने पैन कार्ड में किसी भी प्रकार की अपडेट करेक्शन करते हैं तो दोस्तों पैन कार्ड अप्लाई करते समय क्या होता है कि यहाँ पर हमें फ़ोटो अपलोड करना होता है, साथ ही साथ में जो हमारा सिग्नेचर होता है उसको भी अपलोड करना होता है और उसके साथ हमें सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना होता है। आधार कार्ड हो, वोटर आईडी कार्ड हो, इसके अलावा कोई भी दूसरा भी डॉक्यूमेंट हो सकता है। करने के लिए यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किया जाता है वो हर एक डॉक्यूमेंट का अलग अलग साइज होता है। जैसे कि अगर आप फ़ोटो अपलोड करते हैं तो उसका एक फॉर्मेट साइज होता है, जो फॉर्मेट साइज है वो इतना होना चाहिए और आपका जो एमबी साइज है वो भी यहाँ पर देखने को मिल जाता है। क्या होता है कि फ़ोटो का साइज अलग होता है और सिग्नेचर जो हम लोग अपलोड करते हैं उसका भी साइज अलग होता है। साथ ही साथ में जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं वो पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड होता है, लेकिन उसका भी साइज़ अलग आपको देखने को मिल जाता है। हम दिखाने वाले हैं कि अगर आपके पास लैपटॉप कंप्यूटर नहीं है और अगर आप मोबाइल फ़ोन से ही पैन कार्ड अप्लाई करते हैं तो इसमें आपको फॉर्मेट साइज़ बनाने में कितना दिक्कत होता होगा वो आप लोग को अच्छे से मालूम होगा। लेकिन आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही पैन कार्ड का जो डॉक्यूमेंट है उसका आप रिसाइज साइज़ कैसे आप कर सकते हैं। बिल्कुल आप कुछ ही सेकंड में कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पर एक भी मिनट नहीं लगता है, बस एक क्लिक करना है तो यहाँ से आपका साइज़ ऑटोमेटिक बन जाएगा, वो भी बिना एप्लीकेशन के ही आप बना सकते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले है और आप लोग इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपको दोबारा कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं होने वाला है। तो वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों किसी भी वेबसाइट से आप पैन कार्ड अप्लाई करते हैं, जैसे कि यूटीआई पोर्टल हो या फिर एनएसडीएल पोर्टल हो, तो किसी भी पोर्टल से अगर आप पैन कार्ड अप्लाई करते हैं तो हर एक पोर्टल का फ़ोटो सिग्नेचर जो होता है उसका साइज़ यहाँ पर आपको अलग अलग देखने को मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों आज हम दोनों पोर्टल का आपको दिखाने वाले हैं कि यूटीआई हो या फिर एनएसडीएल पोर्टल हो, तो सभी का डॉक्यूमेंट जो साइज़ है वो अलग अलग होता है। तो यहाँ से आपको कैसे बनाना है तो उसके लिए क्या करना है कि सबसे पहले आपको गूगल को ओपन कर लेना है। ओपन करते दोस्तों यहाँ पर आपको टाइप करना है, जो भी यहाँ पर हम टाइप करते हैं बस वही आपको यहाँ पर टाइप करना है, जो कि आप देख सकते हैं। तो आपको टाइप करना है पैन पीडीएफ मेकर, जो कि आप देख सकते हैं। तो आपको इस वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। क्लिक करते दोस्तों फर्स्ट में एक वेबसाइट मिल जाएगा, PAN card resizer photo signature and document resizer, जो कि आप देख सकते हैं। ठीक है, तो आपको क्या करना है कि इस वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर तीन स्टेप दिया गया है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आप तीन स्टेप के ही अंदर आप अपना डॉक्यूमेंट का साइज परफेक्ट बना सकते हैं पैन कार्ड के लिए। जिसमें यहाँ पर पहला दिया गया है अपलोड, दूसरा है रिक्वायरमेंट, तीसरा है एडिटर। जिस भी डॉक्यूमेंट को आप रिसाइज करना चाहते हैं, जैसे कि फ़ोटो हो, सिग्नेचर हो, तो या फिर अगर आप पीडीएफ को करना है तो यहाँ पर आपको फाइल को अपलोड करना पड़ेगा।
जो भी यहाँ पर आप फाइल साइज अपलोड करेंगे उसका मैक्सिमम जो साइज होगा वो 10 एम बी होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा का होगा तो यहाँ पर अपलोड नहीं लेगा। तो यहाँ पर अपलोड करने के लिए आपको सेलेक्ट फाइल वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। क्लिक करते दोस्तों आप इस तरह से गैलरी में विजिट हो जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको जो भी साइज बनाना है उसको आप सेलेक्ट करेंगे। हमें फ़ोटो को सबसे पहले रिसाइज करना है। तो यहाँ पर हम कोई भी एग्जाम्पल के लिए फ़ोटो सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद डन का ऑप्शन मिलेगा, आपको डन वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। क्लिक करते दोस्तों इस तरह से यहाँ पर फ़ोटो आ जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए हमने लिया हुआ है। आपका पहले से क्या साइज है वो मायने नहीं रखेगा, आप जैसा चाहे वैसा फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। तो अपलोड करते दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। वेबसाइट मिल जाएगा पैन कार्ड का, जैसे यूटीआई हो या फिर एनएसडीएल हो। अगर आप यूटीआई के थ्रू से पैन कार्ड अप्लाई कर रहे हैं तो इसको आप सेलेक्ट करेंगे, और अगर आप एनएसडीएल पोर्टल के माध्यम से अप्लाई करते हैं तो आपको ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो जैसे कि हमें एनएसडीएल के पोर्टल से पैन कार्ड अप्लाई करना है तो यहाँ पर हम सेलेक्ट कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपको टाइप सेलेक्ट करना है कि आपको क्या रिसाइज करना है, जैसे कि फ़ोटो हो, सिग्नेचर हो या डॉक्यूमेंट हो। तो दोस्तों यहाँ पर हमने क्या सेलेक्ट किया था, फ़ोटो, ठीक है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले फ़ोटो को रिसाइज करना चाहेंगे। तो यहाँ पर फोटोग्राफ का नीचे आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसको सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करते ही दोस्तों अब आपके सामने नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर हमारा लोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है, कार्ड से आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ से आपको अपना फ़ोटो की साइज़ परफेक्ट बना लेना है, जो कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इस तरह से बना लिया है एग्जाम्पल के लिए, आपको जैसा बनाना है उस हिसाब से आप बना लीजिएगा। उसके बाद यहाँ से आपको जूम करने की भी ऑप्शन मिलता है, रोटेट करना है तो अगर आपको तो रोटेट भी कर सकते हैं, एडजस्ट वगैरह करना है तो ये भी आपको मिल जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको अपने हिसाब से रोटेट, एडजस्ट वगैरह जो भी करना है वो आप कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डाउनलोड आइकन का ऑप्शन मिलेगा, जो कि आप देख सकते हैं। तो आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पर हमारा डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है, जो कि हमारा डाउनलोड हो गया है। चलिए ओपन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं ये हमारा N S D L PAN card के लिए यहाँ पर बिल्कुल साइज बन चुका है। अब अगर आप इसको एन एस डी एल पोर्टल के थ्रू से पैन कार्ड अप्लाई करते हैं तो ये आपका फ़ोटो हंड्रेड परसेंट यहाँ पर आपका अपलोड हो जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पर हम सिग्नेचर को भी आपको दिखा देते हैं कि सिग्नेचर का आपको रिसाइज कैसे बनाना है। तो फिर से यहाँ पर हम वेबसाइट पर क्लिक करेंगे ना, सबसे पहले सिग्नेचर को सिलेक्ट करते हैं, जो कि हमने सेलेक्ट कर लिया। अब डन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सिग्नेचर को सेलेक्ट करेंगे इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। इस बार हम क्या करते हैं कि यूटीआई पोर्टल के थ्रू से यहाँ पर हम आपको करके दिखाना चाहते हैं। अगर जैसे कि यूटीआई के थ्रू से अगर आप बना रहे हैं तो आप यूटीआई के थ्रू से आप करेंगे। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल के तौर पर, ठीक है, अगर आप चाहो तो एनएसडीएल से ही आप बना सकते हैं। ऐसा नहीं कि दोनों वर्क नहीं करता है, दोनों वर्क करता है, आप जिससे चाहे उससे कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस बार यूटीआई के थ्रू से करना चाहते हैं तो यूटीआई को हम सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर आपको टाइप सेलेक्ट करना है कि आप रिसाइज कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम सिग्नेचर को रिसाइज कर रहे हैं तो इस पर हम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता है, नेक्स्ट के ऊपर हम क्लिक करेंगे।
नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर हमारा आ चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सिग्नेचर को अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है, जो कि आप इसी तरह से आपको फिट कर लेना है। उसके बाद डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, आपको डाउनलोड पर क्लिक करेंगे और फिर से आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं हमारा सिग्नेचर भी यहाँ पर डाउनलोड कम्प्लीटली हो चुका है, देख सकते हैं। तो ये हमारा यूटीआई पोर्टल के लिए सिग्नेचर का रिसाइज परफेक्ट बन चुका है। इसी तरीके से डॉक्यूमेंट का भी साइज बनाना है, जैसे कि सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आप जो भी देना चाहते हैं। यहाँ पर हम फिर से क्लिक करेंगे, यहाँ पर फाइल को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर हमने अपना आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लिया है, जो कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ से आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको उसी तरीके से क्लिक करना है। यहाँ पर U T I N S D L को आप सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप में सेलेक्ट करना है डॉक्यूमेंट, क्योंकि इस बार हम डॉक्यूमेंट का रिसाइज करना चाहते हैं। यहाँ पर डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन में सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते दोस्तों यहाँ पर आ चुका है, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको साइज करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। अगर आप डॉक्यूमेंट को कुछ भी क्रॉप काट छाट करना चाहते हैं, आसानी तरीके से आप क्रॉप कर सकते हैं, यानी एडिट का ऑप्शन में आप जाकर क्रॉप कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर दो ऑप्शन मिलता है, ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट का ऑप्शन। अगर आप ब्राइटनेस बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इस तरह से बढ़ा सकते हैं, कम करना जो भी करना है। कॉन्ट्रास्ट अगर आपको यहाँ पर एडजस्ट करना है तो वो भी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, फिर से डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते दोस्तों ये आपका डॉक्यूमेंट बिल्कुल पीडीएफ में बन जाएगा, आपका पैन कार्ड के लिए तैयार हो जाता है, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमारा डाउनलोड हो रहा है और फाइनली यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। चलिए यहाँ पर ओपन करके आपको दिखा देते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं यह हमारा बिल्कुल पीडीएफ फॉर्मेट में बन चुका है, जो कि आप लोग लाइव प्रूफ के साथ देख सकते हैं। तो इस तरीके से पैन कार्ड के लिए फोटो सिग्नेचर डॉक्यूमेंट कुछ ही सेकंड में आप बना सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और दोस्तों के साथ भी शेयर करना। तो मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।